दोस्तों नमस्कार, hindikunj में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं हिंदी साहित्य के विकास में महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के योगदान के बारे में। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आए तो यूट्यूब पर hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। तो आज हम लोग शुरुआत करते हैं। हम सभी जानते हैं कि हिंदी साहित्य में आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का योगदान बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपका जन्म दौलतपुर में सन 1870 ईस्वी में और देवासान सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ। भारतेंदु जी ने हिंदी गद्य के जिस रूप का परिवर्तन किया, आचार्य द्विवेदी जी ने उस रूप को परिमार्जित करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। इनका प्रभाव इस काल के अधिकांश कवियों पर पड़ा और जिसके कारण इस युग का नाम ही द्विवेदी युग में पड़ गया। द्विवेदी जी संस्कृत एवं मराठी साहित्य से विशेष रूप से प्रभावित थे। इनकी रचनाओं में इनका प्रभाव परिलक्षित होता है। हिंदी गद्य साहित्य की उन्नति के लिए आपने सरस्वती पत्रिका का संपादन किया। सरस्वती के संपादन में द्विवेदी जी ने हिंदी भाषा में व्याकरण और भाषा से संबंधित त्रुटियों को दूर किया। गद्य लेखकों के लिए इन्होंने एक मार्गदर्शक का ही काम नहीं किया, अपितु उनका मार्ग भी प्रशस्त किया। भारतेंदु हरिश्चंद्र की तरह इन्होंने भी अपना एक मंडल निर्मित किया जो द्विवेदी मंडल नाम से प्रसिद्ध हुआ। अपनी आलोचनाओं के माध्यम से द्विवेदी जी ने अधकचरे साहित्यकारों की बुराइयां दूर की और उन्हें स्वस्थ साहित्य की रचना के लिए प्रेरित किया। भाषा को श्रेष्ठ रूप प्रदान करने में द्विवेदी जी सदैव प्रयत्नशील रहे हैं। भाषा के पारखी होने के कारण कठिन से कठिन विषयों को भी सरल भाषा में व्यक्त करने की इनमें अद्भुत क्षमता थी। संस्कृत के तत्सम एवं तद्भव शब्दों का समावेश इनके निबंधों में दृष्टिगोचर होता है। विदेशी शब्द अपनाकर हिंदी बनाने का कार्य भी इन्होंने किया। अरबी, फारसी, अंग्रेजी, उर्दू शब्दों का प्रयोग भी इनके साहित्य में यंत्र तंत्र उपलब्ध है। हम बात करते हैं इनकी रचनाओं के बारे में, तो द्विवेदी जी की लगभग 50 के ऊपर रचनाएं हैं। साहित्य द्विवेदी जी की लगभग 50 के ऊपर रचनाएं हैं। साहित्य, पुरातत्व, आलोचना, विज्ञान, नीति आदि विषयों पर इनके अनेक लेख प्रकाशित हैं। विचार विमर्श विचार विमर्श नामक ग्रंथ में इनके लेख संग्रहित हैं। नैषध चरित्रचर्या, नाट्यशास्त्र, रस रसज्ञरंजन, सुख कवि कीर्तन, प्राचीन पंडित एवं कवि, विचार विमर्श आदि इनकी श्रेष्ठ रचनाएं हैं। काव्यों में देव स्तुति शतक, नागरी काव्य मंजूषा, कविता प्रलाप, कानकुब्ज लीला व्रतम, संपादक स्तव आदि प्रसिद्ध हैं। इनकी मौलिक रचनाओं के अतिरिक्त द्विवेदी जी ने दर्जनों अनुदित ग्रंथों की भी रचना की है। अनुदित ग्रंथों में भी इनकी मौलिकता स्पष्ट झलकती है।
द्विवेदी जी ने काव्य के क्षेत्र में इतिवृत्तात्मक शैली को अपनाया है। काव्य मंजूषा एवं सुमन में इनकी सहृदयता कूट कूट कर भरी पड़ी हुई है। हृदय की विशिष्ट भावनाओं का समावेश मार्मिकता एवं सरसता के साथ आप, आपने किया है। इनकी कविता का, का एक उदाहरण देखिए। मूल्यवान मंजुल सैया पर पहले निशा बिताता था, सुयस और सुंदर गीतों से प्रात जगाया जाता था। वही आज तू कुछ कासों से युक्त भूमि पर सोता है, अति कर सिरगाल शब्दों से हा हा निंद्रा खोता है। द्विवेदी जी कवि होने के साथ साथ ही उत्कृष्ट निबंधकार एवं समालोचक भी थे। इन्होंने अधिकांश विचार प्रधान निबंधों की रचना की है। पाठकों को अपने विचारों से अवगत कराने के लिए ये नई बात को कई बार, कई कई बार दोहराते थे। व्याकरण की अशुद्धियों, वाक्य विन्यास की त्रुटियों एवं विराम आदि की कमियों पर द्विवेदी जी का ध्यान सदैव केंद्रित किया है। भाषा के परिष्कार एवं व्याकरण के शुद्धिकरण पर इन्होंने विशेष रूप से ध्यान दिया है। इनके निबंधों में अधिकतर बातों का संग्रह है, फिर भी उनमें चिंतन एवं विचार का प्राधान्य है। इनके निबंधों का श्रेणी विभाजन साहित्यिक निबंध, उद्योग शिल्प, भूगोल, इतिहास आदि के रूप में किया जा सकता है। द्विवेदी जी मौलिक आलोचना के जनक माने जाते हैं। आलोचना के क्षेत्र में द्विवेदी जी सर्वप्रथम मौलिक आलोचक स्वीकार किए जाते हैं। इन्होंने आधुनिक आलोचना का मार्ग प्रशस्त किया। इन्होंने सर्वप्रथम कालिदास की निरंकुशता नामक पुस्तक आलोचनात्मक अध्ययन के रूप में प्रस्तुत की। इसके पश्चात विक्रम देवचरित चर्या एवं नैषध चरित चर्चा नामक आलोचना पुस्तकें लिखकर नवीन आलोचना शैली का सूत्रपात किया। द्विवेदी जी ने विचारात्मक, आलोचनात्मक, परिचयात्मक एवं भावात्मक शैली अपनाते हुए अपना कार्य लेखन किया है। विचारात्मक शैली में गंभीर विषयों की रचना की है। आलोचनात्मक शैली में व्यंग का निरूपण किया है। भावात्मक शैली में मार्मस मा, मार्मिक, सरस, प्रवाहपूर्ण एवं कोमलकांत पदावली आपने लिखी है। परिचयात्मक शैली भावों के स्पष्टीकरण के लिए अपनाई गई है और अतः इसीलिए छोटे छोटे वाक्यों का आपने प्रयोग किया है। द्विवेदी जी युग प्रतिनिधि कवि हैं और युग प्रतिनिधि साहित्यकार हैं। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी जी ने आधुनिक साहित्य में महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के विषय में लिखा है, जो कार्य द्विवेदी जी ने किया है वह अनुवाद का हो, काव्य रचना का हो, आलोचना का हो या भाषा संस्कार का हो, केवल साहित्य प्रतिनिधित्व का ही हो, अस्थायी महत्व का हो या अस्थायी, हिंदी के युग विशेष के प्रवर्तन एवं निर्माण में सहायक हुआ है। उनका ऐतिहासिक महत्व है, उसी के आधार पर नवीन युग का साहित्य प्रसाद खड़ा किया जा सकता है। उनके समस्त कृतियाँ युग का प्रतिनिधि होने का गौरव रखती हैं। तो इस प्रकार हम इस वीडियो में जान पाए कि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी युग प्रतिनिधि क्यों हैं और हिंदी के मौलिक आलोचना के आप जनक हैं और उनकी रचनाओं में क्या क्या शैली है, उनकी भाषा किस प्रकार, उनकी रचनाएं कौन कौन सी प्रसिद्ध हैं और आपने सरस्वती पत्रिका का संपादन किस प्रकार किया। आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आप जान पाए होंगे कि हिंदी साहित्य में महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का योगदान महत्वपूर्ण क्यों है। यदि आपको ये लेख लिखित रूप में चाहिए तो, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप यह लेख लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं।
धन्यवाद।